तो western कोल फील्ड्स लिमिटेड एक मिनी रत्न कंपनी है, कोल इंडिया लिमिटेड का ही एक क्या है ये एक सब्सिडियरी है, उपक्रम है। उसमें ITI पास आउट के लिए अप्रेंटिसशिप आई हुई है। ITI आप चाहे एससीवीटी से हैं या आप एनसीवीटी से अगर पास आउट हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कौन-कौन से ट्रेड की कितनी वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है, क्या होगा सिलेक्शन क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, पोस्टिंग कहाँ पे मिल सकती है, ये सारी चीज़ें आप इसी वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को हम लोग पूरा देखते हैं, नोटिफिकेशन देख लेते हैं किस ट्रेड की कितनी वैकेंसी है। इसमें बहुत ही अच्छी खासी पोस्ट आई हुई है आपके लिए वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड में। तो आइए देखते हैं यहाँ पे कितनी कितनी वैकेंसी है। तो ये यहाँ पे देख पा रहे होंगे ट्रेड अप्रेंटिस के लिए पोस्ट है western coalfield limited, western coalfield limited इसमें आपका वैकेंसी आया हुआ है मानव संसाधन विकास की तरफ से, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की तरफ से। आप देख पा रहे होंगे उन्नीस आठ का ये लेटर है। वैकेंसी जो स्टार्ट होगी वो आज हम वीडियो इस पर बना दे रहे हैं, लेकिन स्टार्ट होगा ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका छः सितंबर से। कब से स्टार्ट होगा? छः सितंबर से। तो पूरी डिटेल आप देख लीजिए, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इसमें किसके लिए है? ITI पास के लिए अप्रेंटिसशिप है, नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम के तहत। ठीक, ये आप टेबल वन देखिए, यहाँ पे आपको मिल जाएगा पूरा वैकेंसी, कौन-कौन से एरिया में कितनी पोस्ट है। इसमें अगर हम बात करें सबसे पहले देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर यानी कोपा ट्रेड के लिए है वैकेंसी यहाँ पे। डब्ल्यू सी एल, यहाँ पे देखिए ना, western coal limited Ballarpur area का है, डब्ल्यू सी एल चंद्रपुर एरिया का है, डब्ल्यू सी एल इसी तरह वानी नॉर्थ एरिया का है, डब्ल्यू सी एल वानी एरिया का है, ठीक, माजरी एरिया का है, उमरेर एरिया का है। इस तरह से आप देखें नागपुर एरिया का है। टोटल है कितनी? दो सौ उन्नीस पोस्ट। ड्राफ्टमैन सिविल की अगर बात करें टोटल है अट्ठाईस पोस्ट। हर आप देख सकते हैं कौन से लोकेशन में है वो आप देख लीजिए यहाँ पे। इसके बाद अगर हम बात करें इलेक्ट्रीशियन की, आप देख पा रहे होंगे इलेक्ट्रीशियन कितनी पोस्ट है, ढाई सौ पोस्ट है। इसी तरह से फिटर की कितनी, दो सौ बयालीस पोस्ट है। मैकेनिक डीजल की छत्तीस पोस्ट है। मशीनिस्ट की देखिए बारह पोस्ट है। लोग बोलते हैं ना मशीनिस्ट की आती नहीं क्या वैकेंसी, तो मशीनिस्ट में भी देखिए बारह पोस्ट है टोटल। मेसन नौ पोस्ट है, प्लम पंप ऑपरेटर की सोलह पोस्ट है, सर्वेयर बीस, टर्नर सत्रह और वेल्डर की छिहत्तर पोस्ट है। साथ ही आप बात करें अगर वायरमैन की तो यहाँ पे टोटल चालीस पोस्ट है। तो टोटल अगर वैकेंसी की बात करें कितनी है टोटल, नौ सौ पैंसठ वैकेंसी आई हुई है इसमें वेस्टर्न कोल फील्ड लिमिटेड के डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन के जो प्लांट हैं उसके लिए। एड्रेस अगर आप देखना चाहें तो एड्रेस देख सकते हैं जहां आपकी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग होने वाली है, तो ये एड्रेस आप पूरा देख सकते हैं। ठीक है, चंद्रपुर एम एस ये यहाँ आप सब सब दिया हुआ है ना, सब आप देख सकते हैं, पूरा एड्रेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद बात करें क्वालिफिकेशन, तो क्वालिफिकेशन देखिए इसमें एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों मांगा हुआ है। जिस भी ट्रेड में आप अप्लाई कर रहे हैं उसमें आप ITI पास आउट होने चाहिए। यहाँ पे देखिए क्लियरली मेंशन किया हुआ है, उसमें आपका ITI पास आउट होना चाहिए। थोड़ा सा इसमें रिजर्वेशन क्राइटेरिया है वो देख लीजिए आप, रिजर्वेशन कैसे मिलेगा। मिनिमम और मैक्सिमम एज की बात करें तो अट्ठारह साल है और मैक्सिमम एज है आपकी पच्चीस साल।
Three years and five years आपको अकॉर्डिंग टू कैटेगरी आपके रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसमें स्टाइपेंड की बात करें तो स्टाइपेंड जो वन ईयर वाले ट्रेड है उनका स्टाइपेंड है सतहत्तर सौ रुपये पर मंथ और जो टू ईयर्स के ट्रेड है उनका है आठ हज़ार पचास रुपये पर मंथ। इसी तरह ये बारह महीने की क्या होगी, बारह महीने की ट्रेनिंग होगी जब से आप ज्वाइन करेंगे तब से। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे जो रिजर्वेशन है, थोड़ा सा रिजर्वेशन सभी के लिए है। इसमें जो अप्लीकेंट होंगे वो तो कैटेगरी वाइज तो रिजर्वेशन होगा ही, उसके साथ साथ जो लोकेलिटी है, जो वहाँ के रेजिडेंशियल रहने वाले हैं उसके लोकल डिस्ट्रिक्ट या उस स्टेट के, उनको यहाँ पे रिजर्वेशन देने की बात कही गई है। एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है, एप्लीकेशन आपको जो है वेस्टर्न कोल के लिमिटेड पे जाके ऑनलाइन अप्लाई करना है। इसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आप छः सितंबर जब स्टार्ट होगा अप्लाई करना तो आप वहाँ से जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे अगर देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, तो सबसे पहला यहाँ देखिए लिखा हुआ है ना, candidates who are domicile at the district, जिस डिस्ट्रिक्ट में वो प्लांट है अगर वहाँ का कोई डोमिसाइल है तो उसको मिलेगा पहला प्रेफरेंस, मतलब उसको दिया जाएगा। देन उसके बाद अगर उस डिस्ट्रिक्ट के साथ साथ अगर उस स्टेट का कोई है तो फिर उसको प्रेफरेंस मिलेगा। उसके बाद उस आउटसाइड स्टेट के जितने होंगे उनको फिर प्रेफरेंस मिलेगा। जैसे मध्य प्रदेश स्टेट हो गया तो वहाँ डब्ल्यू सी एल जो पेंच एरिया है या कन्नन एरिया है तो वहाँ का जो रहने वाला, या महाराष्ट्र हो गया तो वहाँ का जो भी रहने वाला होगा उसको पहले प्रेफरेंस मिलेगा। इसके बाद जो आपका दूसरा यहाँ पे क्राइटेरिया दिया सिलेक्शन का कैसे है, मेरिट लिस्ट किसकी, ITI एग्जामिनेशन की। जो आप ITI में आपको जो नंबर्स मिले हैं उसके बेसिस पे मेरिट लिस्ट आपकी बनेगी, उसी मेरिट बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। अगर मेरिट टाई होती है तो डेट ऑफ बर्थ के आधार पे उनको ब्रेक किया जाएगा। साथ ही साथ अगर तीसरा देखें तो आप तीसरा आपका स्टेप रहेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, आपको डॉक्यूमेंट अपना वेरिफिकेशन कराना होगा। और चौथा आपका जो होगा वो आफ्टर वेरिफिकेशन आपका शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं आप, उसके बाद आपका एक मेडिकल फिटनेस का टेस्ट होगा। तो ये इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया है। इसके बाद आप यहाँ पे ट्वेल्व मंथ के बाद आपका अप्रेंटिसशिप खत्म हो जाएगा, आपको एक सर्टिफिकेट अप्रेंटिसशिप का जो भी है वो मिल जाएगा। जनरल इंस्ट्रक्शन कुछ कुछ दिए गए हैं, आप नोटिफिकेशन में ज़रूर पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। इसके बाद यहाँ पे अगर आप शेड्यूल देखेंगे, ये आप डेट देख लीजिए, ऑनलाइन वेब एप्लीकेशन कब से स्टार्ट हो रहा है, छः नौ दो हज़ार इक्कीस को दस बजे से। लास्ट डेट कब है, इक्कीस नौ, तो ज़्यादा दिन नहीं, पंद्रह दिन ही आपको ऑलमोस्ट मिलेंगे। इसमें आप ज़रूर अप्लाई कर लीजिए इसी पंद्रह दिन के बीच में, जिससे कि आपका आ, कोई भी प्रॉब्लम ना आए और अप्लाई करने के बाद इसका रिजल्ट भी बहुत जल्दी आने वाला है, जिससे कि आप डिप्लॉय हो जाएं इस डिपार्टमेंट में। तो अच्छी खासी अगर आप इन सब ट्रेड से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए एक अच्छा मौका है अप्रेंटिसशिप करने का वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड से। तो जो भी अगर आपका ट्रेड है, इसमें वैकेंसी आपको रिलेवेंट ट्रेड में दिख रही है तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो अगर पसंद आई तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके लाइक से वीडियो यूट्यूब आगे भेजता है, जिससे आगे और भी कैंडिडेट इसको देखते हैं और ये बेनिफिट उठा सकते हैं चैनल का। तो चैनल पे आप स्टडी की भी वीडियोस देख लीजिए, बहुत सारे हमने स्टडी के, ट्रेड के, थ्योरी के, साथ में workshop calculation के, Employability skills के वीडियोस डाले हुए हैं। साथ ही ITI की सारी अपडेट भी आपको चैनल पे मिलती रहती है। तो चैनल को अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको जॉब अपडेट एंड स्टडी तीनों आपको मिलती रहेगी इसी चैनल पे। Thank you very much.